किसान साथियों, कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी 405 नंबर, और मैंने उसमें जो ये इस पर कोहर आ रहा था, जिसे हम मंजर भी बोलते हैं, उसे काटने का तरीका बताया था और क्यों काटते हैं ये भी बताया था कि पौधे छोटे हैं। जब मैंने वो कटिंग की थी उसकी, जो मंजर हटाया था, वो कहाँ से काटना था ये मैंने उस वीडियो में दिखाया था और अच्छी तरह समझाया था। और उसके बाद आज लगभग एक महीने के आसपास मैं ये दिखाता हूँ कि उस कटिंग का क्या परिणाम हुआ और आपको वो कटिंग क्यों करनी चाहिए। आप देखिए, ये वही पेड़ है, ये मल्लिका का पेड़ है। ये मैंने कुछ मंजर छोड़े थे इसमें और देखिए कितने इसमें आम आए हुए हैं। ये सेट हो गए हैं आम और मैंने इसमें ऐसा कुछ भी नहीं किया कि भाई कुछ सेट करने के लिए किया। ये देखिए यहाँ पर कितने आम हैं, ये देखिए। अब अगर मैं इन सब आमों को रख लूँगा, ये देखिए कितने आम हैं। अब अगर मैं इन सब आमों को रख लूँगा तो ये आम इस पौधे की ताकत से बहुत अधिक हो जाएंगे और इसकी वृद्धि को प्रभावित करेंगे। इसलिए जब ये थोड़े और बड़े होंगे तो मैं इनकी छटनी कर दूंगा और कम रखूंगा, चूंकि अभी मुझे पौधे का साइज बढ़ाना है। मैं इस वैरायटी को और कुछ और वैरायटी हैं जो आम्रपाली की हैं, मैं आपको दिखाऊंगा कि उनकी ड्राफ्ट वैरायटी या ड्राफ्ट कैनोपी कैसे बनाते हैं, यानी छोटा पौधा कैसे रखते हैं और अधिक से अधिक आम ले सकते हैं। अब आइए बात करते हैं कि आपको देखिए, मैंने बताया था कि इसमें एक रिंग होता है, ये देखिए यहाँ पर ये रिंग होता है और इस रिंग के ऊपर मंजर आता है। रिंग का मतलब होता है कि ये चारों तरफ पत्ते एक से होते हैं, निकलते एक ही जगह पर निकलते हैं चारों तरफ, ये रिंग होता है। और मैंने कहा था इस रिंग के नीचे से काटना है आपको, रिंग के ऊपर से नहीं काटना है। अगर यहाँ से काटेंगे तो गुच्छे रोग की समस्या आएगी और अगर इसके नीचे से काटेंगे तो आपको कोई समस्या नहीं होगी और उसका परिणाम अभी दिखाऊंगा। ये बात मुझे उत्तर प्रदेश के एक बागवानी विभाग के ज्वाइंट डायरेक्टर अतुल सिंह जी ने बताई थी और फिर मैंने इसे कुछ प्रपत्रों में भी पढ़ा था, यानी रिसर्च पेपर में भी पढ़ा था कि कटिंग किस प्रकार करनी चाहिए। तो मैंने मंजर हटाते समय ही ये कटिंग की थी और एक भाई ने मुझे लिखा था कि इस समय आपने कटिंग गलत करी है और इसमें समस्या भी आएगी, फंगस की समस्या आएगी। एक भाई ने मुझे लिखा था कि इस समय इस प्रकार कटिंग नहीं करनी चाहिए और इसमें फंगस की प्रॉब्लम आएगी। मैं अब आपको उसका परिणाम दिखाता हूँ। ये देखिए, इस टहनी से मैंने यहाँ से, ये देखिए यहाँ पर इसके ऊपर से यहाँ से मैंने वो किया था, यहाँ पर इसका रिंग था और यहाँ से कटिंग किया था। इसके बाद में ये जो नया कल्ला निकला है यहाँ से निकला है।
अगर मंजर के नीचे से काटते हैं तो आपको एक फायदा होगा कि सारे कल्ले एक जगह नहीं निकलेंगे। ये देखिए, ये नई शाखा निकली है, ये इस पत्ते पर निकली है और ये दूसरी शाखा इससे एक पत्ता नीचे छोड़कर निकली है और फिर शाखा नीचे निकलेगी। और ये भी ध्यान रखिए कि इनके बीच में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, लगभग दस पत्तों का अंतर होता है। दस पत्तों के बाद आपका दूसरा रिंग आता है। तो इसमें कोई समस्या नहीं है। आप देखिए, आइए एक दूसरी टहनी का करते हैं। ये कितनी मजबूत टहनी हो गई, इसका भी देखिए मैंने यहाँ से किया था। तो पहला यहाँ से निकला है, इसमें पहले पत्ते से निकला है, फिर उससे नीचे पत्ते से एक निकला है और यहाँ से निकला है। अगर यही काम जैसे यहाँ देखिए, ये रिंग है और इस रिंग पे ही एक, दो, तीन, चार टहनियां निकली थी। मैंने ये चारों हटा दी थी, क्योंकि एक जगह पर अगर अधिक टहनियां निकलती हैं तो वहां से टहनी कमजोर हो जाती है और ये जो है ना, इसके टूटने का भी खतरा रहता है बहुत तेज हवा में। तो अब देखिए यहाँ पर कितने सुंदर ये निकले हैं। इसी प्रकार ये देखिए, मैं जो करता हूं वो बहुत सोच समझकर, इसके एक्सपर्ट से सलाह लेकर और रिसर्च पेपर से इसको प्रमाणित कर मैं तब कोई भी कार्य करता हूं। आप देखिए कितने अच्छे इसमें फुटान हुई है। ये भी देखिए यहाँ पर फुटान हुई है। ये रह गया था, इसको मैं हटा देता हूँ, इसको मैं नहीं रखूंगा क्योंकि मुझे बहुत नहीं रखना। ये मैं बाद में देखिए यहाँ से मैंने काटा था। अब आप देखिए इस टहनी में एक बहुत ध्यान से देखिए, ये नया कल्ला निकला था, यहाँ से नई शाखा निकली थी, लेकिन ये हल्की रह गई क्योंकि इसके पास ये मंजर था। ये देखिए, ये जो इससे नीचे वाली रिंग थी ये मंजर था। अब मैंने ये मंजर हटा दिया, अब ये तेजी से चलेगा। किसान साथियों, मेरा ये अर्थ है कहने का कि अगर शुरू के कुछ साल में आप अपने पौधे का ध्यान रखेंगे, उसको अच्छी तरह करेंगे तो आपको बहुत अच्छा परिणाम मिलेगा। ये देखिए, शुरू के तीन से चार साल थोड़ा ध्यान दीजिए, उसकी कैनोपी पर ध्यान रखिए और फल मत लीजिए, क्योंकि ये ग्राफ्टेड पौधे हैं, छः महीने बाद ही इन पर मंजर आने लगता है। अगर पहले तीन वर्षों में आप फल लेंगे तो पौधे की अच्छी वृद्धि नहीं होगी और उसमें कार्य कोई भी देख लीजिए, ये देखिए मैंने एक ही छोड़ा था, कितने सारे इसमें फल है। अब ये सब फल मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं एक बार इन फलों की थिनिंग करूंगा, यानी इनको हटाऊंगा। आइए अब मैं दिखाता हूं आपको एक साल का पौधा जो आम्रपाली का है और उस पर मैंने कटिंग की थी और उसका क्या परिणाम हुआ, यानी उससे मंजर हटाया था। आइए किसान साथियों, ये लगभग मेरा डेढ़ वर्ष का पेड़ है, आम्रपाली का है और मैंने इस लाइन में आम्रपाली के पेड़ लगाए हुए हैं।
इसमें कुछ पेड़ दो तीन मल्लिका के भी हैं, लेकिन मैं इनकी कैनोपी बनाऊंगा और ड्राफ्ट वैरायटी के पेड़ हैं ये, चूँकि इनको मैं बहुत छोटे रखूंगा। आप देखिए, ये मैंने एक नाली बनाई है और यहाँ से यहाँ की दूरी इसकी लगभग छः फीट होगी। इसके बीच में लगाए हैं, इस तरफ मेरा ड्रैगन फ्रूट है और इस तरफ एक अलग बाग रहा है जिसमें मिश्रित पौधे होंगे। अब आइए देखते हैं, जब इस पर लगभग हर शाखा पर कोहर आया था, यानी मंजर आया था। अब ये देखिए, ये रिंग है, इस रिंग के ऊपर एक दूसरा रिंग था जहां कोहर आया था और मैंने इसे बीच से काट दिया था। तो ये ध्यान से देखिए कि ये नई शाखाएं चल पड़ी हैं। उसके बाद में क्या था, ये पौधा छोटा है थोड़ा सा और यहाँ पर अभी इसमें शुरू हुए हैं। ये देखिए यहाँ पर कितने अच्छी तरह से शुरू हुए हैं। लेकिन अगर रिंग से काटेंगे तो एक ही जगह फुटान होगी और जो कि बहुत अच्छी नहीं होती, मैं तो उनको हटा देता हूँ। रिंग के पास कभी मैं शाखा नहीं बनने, ये देखिए अगर रिंग से नीचे से काटेंगे, ये आपको कटिंग के बाद एक ध्यान रखें, कोई भी फंगीसाइड सीओसी करेंगे तो बहुत अच्छा होगा, नहीं तो आप जो साफ है उसको भी कर सकते हैं या बवस्टीन कर सकते हैं। अगर कटिंग के बाद सीओसी का स्प्रे करेंगे, लेकिन शाम के समय, आजकल आजकल शाम के समय चार बजे के बाद ही करें, और या उस पर उसे सीओसी को घोलकर हल्का सा यहाँ पर लगा दें तो कोई फंगस की प्रॉब्लम नहीं होगी। देखिए कितनी अच्छी शाखाएं चल रही है। तो किसान साथियों, ये मेरा आम का जो एक्सपेरिमेंट है जो मैं कर रहा हूँ, इसके एक्सपर्ट से पूछकर और जो रिसर्च पेपर है उनसे पढ़कर ये बिल्कुल सही चल रहा है। आप भी इस प्रकार अपने पौधों की कैनोपी बनाइए और उन्हें जल्दी ही अच्छे रूप में, यानी अच्छी शेप में, अच्छी कैनोपी में उनको फल लेने के लिए तैयार कीजिए, लेकिन उन्हें थोड़ा समय दीजिए और समय-समय पर उसकी कटिंग और बोर को या मंजर को हटाते रहिए। किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।